कावी हेतू के बाद अब हम बात करते हैं कावी प्रियोजन की कावी प्रियोजन से अभी प्राय है कावी रचना के पस्चार उसमें जो फल कावी रचना का मिलता है वो दो व्यक्तियों को मिलता है कवी को और सहिर्दय यानि की मुकता कावी महा कावी गद्य कावादी के पाठक को नाटक के प्रेशप के तो ये जो फल मिलता है यही कावे प्रियोजन कहलाता है कावे प्रियोजन के विशय में विभिन विद्वानों ने अपने अपने मत दिये हैं सब से पहले हम भरत के मत पर जाते हैं जिनोंने नाटे शास्त्र लिखा है भरत कहते हैं धर्म्यम, यसश्यम, आयूश्यम, हितम, बुद्धी, विवर्धनम, लोक उपदेश जननम, नाट्यम एतद भविश्यती अर्थात नाट्य या कावि धर्म्य, यसश्यम, आयूश्यम, हितकारक होता है, बुद्धी को बढ़ाने वाला और लोक उपदेशक होता है भामा कहते हैं धर्म आर्थ काम मोक्षेशू वैचक्षणम कलाशू चे करोती कीर्ती प्रितिम चे साधु कावि निबंधनम अर्थात उत्तम काविय की रचना, धर्म, आर्थ, काम और मोक्ष, इन चारो पुरुशार्थों को तथा समस्त कलाओं में निपुनता को और प्रिति, अर्थात आनन्द तथा कीर्ती को उत्पन्न करती है भामा के बाद प्राहे सभी आचारियों के सामने इस दिशा में संभवते इन दोनों आचारियों का अदर्श रहा था इसलिए वामन और भुजरात, कीर्ती और प्रिती को कावे प्रियोजन मानते हैं रूद्रट, चारो पुरुशार्थों के अलावा अनर्थ का उप्षम, विपत्ती का निवारन, रोग से विमुक्ती और अभिमत वर की प्राप्ती को कावे का प्रियोजन मानते हैं कुन तक चारो पुरुशार्थों के अतरिक्त, व्यवार के उचित्य का ज्यान, हिर्दय का अहलाग तथा अंतस्चमतकार को कावे का प्रियोजन मानते हैं और अगनी पुराणकार मोक्ष को छोड़कर 6-3 पुरुशार्थों को कावे प्रियोजन में समाहित करते हैं इसी तरह से मम्मट के सामने कावि प्रियोजनों की ये बड़ी सूची रस्तूत हो चुकी थी जिने उन्होंने इस श्लोक में लिखा है कावि प्रियोजन बताते हुए मम्मट कहते हैं कावियम यश से आर्थकृते व्यभार विदे शिवेतर क्षतिये सद्यह परनिवरत्ये कांता सम्मित उपदेश युजे अर्थात कावि प्रियोजन बेच्छे मानते हैं पहला यश, दूसरा धन की प्राप्ति, तीसरा व्यभार का ज्यान, चोथा शिवेतर अर्थात रोग का नाश, तुरंत परम आनन्द, अर्थात रसास्वाद की प्राप्ति, और छटा है कांता सम्मित उपदेश मम्मट के छे कावि प्रियोजनों में सद्य पर निवृत्ति, अर्थात कावि पठन, अत्वा नाटक देखने के साथ, तुरंत जो आनन्द की प्राप्ति होती है, वे कावि का सबसे प्रमुक प्रियोजन माना है इसके बाद इस पश्ट ते दूसरा स्थान कांता सम्मित उपदेश को देना चाहिए, कावि दारा जो उपदेश प्राप्त होते हैं, वे प्रेयसी के द्वारा दिये गए उपदेश के समान, मधूर और सहज मान्य होते हैं इस सम्मन्द में एक प्रश्ण उत्पन होता है, कि इन प्रियोजनों में से किन का अधिकारी कवी है और किन का सहर्दे है, इस पश्ट है कि यश, धन और रोग नाश का सीधा सम्मन्द कवी के साथ है, और व्यवार ज्यान और कांता सम्मित उपदेश का सीधा सम्मन्द सहर मुझनाश नामक प्रियोजन का उधारण यह दिया जाता है कि सूरज की इस्तुती करने से मयूर कवी को कुष्ट रोग से तथा हनुमान बाहु की रचना से तुलसिदास को बाहु पीडा रोग से छुटकारा मिल गया था इन कावी प्रियोजन को अध्यन करने के बाद हम यह निश्कर्ष निकाल सकते हैं कि जो कावी हेतु होते हैं वे कावी की रचना के कारण है किस कारण से हमने किस कारण से हम कावी रचना करने को प्रवर्थ हुए अर्थात्वे कावी रचना से पहले होता है और कावी प्रियो यह कावि रचना के बाद होता है, किन्तु कावि प्रियोजन कावि रचना के बाद फल की उपलवदी है, यह इस पश्ठ है, मम्मट सहित छै कावि प्रियोजन में से, जो मम्मट ने छै प्रियोजन बता हैं, उनमें से सद्ध्य पर निवरत्ती सबसे अच्छा, सबसे उत्क्रेश्ट प्रियोजन है, और इसके बाद कांता सम्मित उपदेश का अस्थान है, दुख का नाश अर्थात रोग से मुक्ति कावि का प्रियोजन मनोवि ज्यान के इसाधार पर मानने हैं, कि कवी रचना करते समय और सहिर्द्य रचना का पठन पाठन करते समय या नाटक देखते समय अपने दुख दर्द को भूल जाते हैं, शेश कावि प्रियोजनों का संबन्द कावि और सहिर्द्य दोनों के लिए साक्षात रूप अथ्वा प्रिकारांतर से हैं, ये मत संस्कृत कावि शास्त्र के विद्वानों के थे, पास्चात्य कावि शास्त्र में भी कावि प्रियोजन दिये गए हैं, पास्चात्य कावशास्त्र के अनुसार प्लेटों से लेकर आई ए रिचर्ड्स तक अनेक मनीश्यों ने कावई प्रियोजन पर अपने अपने विचार पर कट किये हैं विशे के आधार पर हम इन्हें तीन वर्गों में बाढ़ सकते हैं पहला लोकमंगलवादी यानि उप्योगतावादी प्रियोजन दूसरा आनंदवादी और तीसरा मध्यम मारगी यानि कि लोकमंगलवादी और आनंदवादी जो मारग है उन दोनों में समन्वयक मारग मध्यम मारगी समन्वयवादी मारग लोकमंगलवादी विद्वान कहते हैं जिसमें प्लेटो, रस्कीन और टॉलिष्ट आय का नाम उलेखनी है प्लेटो ने लोकमंगल को काव्य का चरम प्रियोजन स्विकार किया है और वे कहते हैं कि आंत्रिक उदात भाव और सोंदरिय का उद्गाटन लोक व्यवस्था और न्याय संगत्ता के परिपालन और जगत के सत्य रूप को अभिव्यक्त करने के लिए काव्य की सर्जना की जाती है रसकिन के अनुसार काव्य काल प्रियोजन है अधिक से अधिक जन्समुदाय की अधिक से अधिक हित साधना करना टोलिष्टाई कहते हैं कि कला आनन्द नहीं है बल्कि मानव एक्ता का साधन है जो मानव मन को सह अनुभूती और परस पर समवर्धित करती है इन तीनों काव्याचारियों के अतिरित नविशास्त्रवादी युग के अनेक चिंतकों ने भी काव्य के द्वारा अहलाद प्राप्ति की अपेक्षा नीती परक उपदेश पर ही अधिक बल दिया है उधारण के लिए लाबोस्चु के कथन नुसार महा काव्य का प्रियोजन विश्यवस्तु के रूपक के माध्यम से नैतिक शिक्षा देना है ये लोकमंगलवादी धारणा पर आधारित काव्य प्रियोजन बताते हैं जो आनंदवादी धारणा पर आधारित काव्य प्रियोजन निश्चित करते हैं वे उनमें सबसे पहले हम लोनजाइनस को लेते हैं इनके नुसार काव्य का एक मातर लक्ष है पाठक को मातर आनंद प्रदान करना उसे बस उल्लसित कर देना आगे चलकर इस दारना के प्रिष्ट पोशक है जर्मन मनीशी शिलर जो अठारवी शताब दिके हैं इनके नुसार समस्त कला का लक्ष है अहलाद क्योंकि मानव सुख से अधिक उदात और गंभीर समस्या और दूसरी को ही नहीं है इनके पस्चात बीसवी शताबदी के आरंब में वाल्टर पेटर, विसलर, आदी ने नए डंग से और अत्यांत तीवर शब्दों में कला में कला के लिए सिद्धान्त का प्रवर्तन किया ओसकर वाइल्ड और डॉक्टर ब्रेडले ने इसका समर्थन किया, डॉक्टर ब्रेडले ने काव्य काव्य के लिए भी कहा और इन्हीं के शब्दों में काव्य आश्वाद अपना लक्ष स्वन है, इनका अपना मूल है जीवन के अन्मूल्यों के साथ इसका कोई मेल नहीं है जोन डेनिस का यह कथानू लेखनिय है कि काव्य एक ऐसी कला है जिसके द्वारा कवी वासना को उद्दिप्त करता है और इसी में किसी काव्य की सफलता नहीं थे इनके अनुसार अगर कभी वासना को दीप्त नहीं कर पाता है तो वह सफल कभी नहीं कहा जा सकता है आनंदवादी धार्णा और लोक मंगलवादी धार्णा के बीच की वी एक धार्णा को अभिव्यत करने वाले या मानने वाले कुछ वित्वान है जिने मध्यम वार्गी कहा, मध्यम मार्गी विद्वान कहा जाता है, मध्यम वार्ग का विप्रियोजन को वो स्विकार करते हैं, वे कहते हैं कि, इनमें सबसे पहले अरस्तु का नाम आता है, अरस्तु कहते हैं, वो प्लेटो के आक्षेपों का आरोपों का उत्तर देते लेकिन यह आनद नीती सा पेक्ष है यह अन्यतिक नहीं हो सकता आगे चल कर इसी कथन की व्याख्या ड्राइडन ने भी की उनके अनुसार काव्य का प्रियोजन है मधुर रीती से शिक्षा देना अरस्तु और ड्राइडन के बीच होरेस ने अहलात और प्योगता इन दोनों क के समन्वया पर बल दिया विक्टर कजिन ने भी कला का उद्देश नैतिक सोंदरिय के अभिव्यक्ति माना कॉल रिज के अनुसार कवी अपने पाठक को नीती का उपदेश देता है पर इस उद्देश का प्रारम प्रात्मिक माध्यम आनंद है यानि कि उपदेश तो वह लेकिन वो ऐसी कवीताएं ऐसा साहित रच कर उपदेश देता है जिससे पाठक या नाटक का दर्शक आनंद पहले लेता है जब कोई कवी की रचना को या नाटक को देखने के लिए जाता है तो वह उद्देश ग्रहन करने के लिए नहीं जाता बलकि आनंद के लिए जाता है लेकिन उस आनन्द की परिणिती उपदेश में होता है हर कवीता से हर साइते से जो पाठक या दर्शक होते हैं उन्हें कोई ना कोई शिक्षा जरूर मिलती है वाड़स्वर्थ के अनुसान कवी का लक्षय सत्य और सोंदरिय के माध्यम से आनन्द प्रदान करना शैले काव्य और जीवन का अटूट संबन मानते हैं और कहते हैं काव्य जीवन का प्रतिविंभ है जो कि इसके नित्य सत्य में अभिव्यक्त रहता है यानि कि आनंद देते हैं लेकिन आनंद उपदेश या शिक्षा देने के लिए दिया जाता है और पाठक आनंद लेने के लिए या नाटक देखता है या साहित पढ़ता है लेकिन जो उसका परिणाम होता है वो उसे किसी ना किसी शिक्षा में मिलता है आई ए रिचर्ड्स ने कला कला के लिए सिध्धान्तों को अस्विक्रत किया और कहा कि काव्य के लिए नैतिक्ता तथा लोकमंगल को आवश्यक है काव्य द्वारा अहलाद प्राप्ति तो उन्हें मान्य है ही यानि कि ऐसे काव्य को ऐसी कला को स्विक्रत करते हैं ऐसे साहित्य को स्विक्रत करते हैं जो लोकमंगल और नैतिक्ता धारण किये हुए हो और पाठकों या दर्शकों को आहलाद या आनंद दे सके हैं इस तरह से पास्चात काव शास्तर में आनंद और लोकमंगल के इस समन्वित रूप को ही जादतर स्विकार किया है। और सर्वुत क्रेश्ट माना जाता है। यह हमारा कावे प्रियोजन पूरा हुआ। और अगला शब्शक्ति